इंडिया है उन्होंने जो अभी तक जज्ज्मेंट अप्लोड नहीं हुआ है जो मीडिया से जो हमने पड़ा है खासर से लाइब लौ हो या बारें पेंच हो जिसमें उस जजज्जाब ने कहा है के और उन्होंने कहा है के करनाटा का हाई कोट ने हाई कोट तुकर रॉंग पास तो यह यह बात जिस्टिस जूलिया साब ने कही है कि इस अल्टिमेटली एक मैटर अफ चॉइस का हिस्सा है और आटिकल 14 और 19 का उन्होंने हवाला दिया है और साथे साथे ने कहा है के the foremost question in my mind was education of the girl child. Are we making her life any better? It is common knowledge that a girl child primarily rural and semi-rural has a lot of difficulties. They have to do daily household course before going to school. और उन्होंने इंप्उर्टन बात ज़शिस दिुलिया साहब ने कही है है आपने जज्जम NT में जो एक्सव इनकी मिला है आई भोधिज्जम NT इन बीज एमानियूल स्क्वेर ले कवर्ड एक्वार्ड एश हूँ तो हम तो यह उम्मीद कर रहे थे का आज रिजूशन हो जाएगा मगर एक सुप्रीम कोट के जज का जज्मेंट हिजाब के फिवर में आया है और जो हाई कोट का जज्मेंट था मेरी राय में इट वस बैड इन लौ बैड इन टर्मस अब इट कंटेंट्स और इट हैड मिस्यूस कुरानिक कमेंट्री जन ट्रांसलेशन दिस हैस सीरियस रिमिफिकेशन चुड नौट है विन अलाओड ये जो करना टका की मुस्लिम नड़कियां हिजाब पेहन रही है इसलिए पेहन रही है उनको ये कहा है हुकुम दिया है और वो इसलिए पेहन रही है कि कुरान में लाँने कहा है तो भी जेपी ने गहर जुरूरी มुसला बनाया इसको बैंड किया और खामखां एक रक्कस क्रियट किया गया है तो ये मेरी इनिशिल राय है अब जब ज़ज्मेंट पूरा अपलोड हो जाएगा और जब हमको मिलेगा तो पढ़कर उस पर और तफसील से हम आपके सामें बोल सकेंगे तो इसी लिए मैंने कहाए के दो हाई कोट का जज्ज्मेंट था वो इट वस बैड इन लौ और उसके कंटेंट में भी खराब था और उन्होंने गलत खुरानिक कमेंटरी जन्ट ट्रांसलेशन पर इस्तमाल किया अब खुरान के काया ते ला अखरा फिद्दीन के दीन में हिजाब के लिए इस्तमाल नहीं हुई थी वो रिलिजिन के एकसेप्टंस में इस्तमाल हुई थी उल्मा एकराम ने कहा तो आपने उस भुजाब पे डाल दिया तो इसलिए हमने कह रहे हैं कि वो गलत था वो ऑन्रेबल जजज्ज्ज ने वो गलत मिस्यूस किया वलके खु चयँब बेंच की उसमें तो त्फीना झौजज्द को रहे हुजाब को कहा कि जुर्त नहीं है यहां पर सुक्रिएम कोट ने जो ऑन्रेबल जजज्जज्ज ने डिफर किया है वह एक जजजिज्ज हुलिया साब ने हिजाब के फेवर में जजज्मेंट भिया है अब आपका टाइम चले आएगा फिर वो सोच लिजे पिर आप इंग्लिश में बोलने हैं साथ कोटा था ने ने होगया आप चलिए करेंगे लाइफ के लिए के सब खतम है इनिशिल रिमार्स बोल दिया हमें कौन कर लें दो पहले हैं चलो इसके बाद नहीं बच्ची को यहा आरे आप लास में आँ